महीं सलाबंतिर खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स छेडखानी का विरोध करने पर जिंदा जला दिया गया यूती को तो कहां इमारत के चोथे मंजिल पर लगी आग दिपावली की रात में छे साल की मासूम बच्ची की दी गई बली तो कहां लॉकडाउन के खिलाफ सड़कों पर उतरे लोग तो कहां तूफान ने कैसे बरपाया कहर हजारों लोग हुए लापता ये सब देखिए हमारे टॉप फाइब बिहार के हाजीपुर में छेड़खाने का विरोध करने पर यूती को जान दे कर ची कीमत चुकानी पड़ी छेडखानी का विरोध करने पर दबंगों ने मिटी का सिल डाल कर यूती को जिन्दा जला दिया पंदरह दिनों तक मौत से लड़ने के बाद आखिरकार इस यूती की मौत हो गई परिवार ने शव सड़क पर रहकर विरोध किया इंसाफ की मांग सोसल मीडिया में भी उठने लगी तब जाकर कहीं न कहीं बिहार के मुख्य मंत्री रेणु देवी मामले की जाज के आदेश दिये और तीन आरोपियों पर मामला धर्च किया गया मुख्य आरोपी चंदन की गिरफतारी भी हो चुकी है दो आरोपी अभी फरार है कल्यान के गोद्रेज हिल इलाके में एकरोईना कैसुरीना सोसाइटी के चौथे मंजिल पर एसी से चिंगारी निकलते ही आग लगे ये घटना मंगलवार दोपहर में हुई है आग की उची लग्टों से आग उपर की एक फ्लोर पर भी फैल गी किसी के हाता हात होने की खब की बली दे दी गई सुबह बच्ची का शव खेत में पड़ा हुआ मिला यहां तक की बच्ची का दिल भी निकाल लिया था दिपावली के दिन छे साल की मासूम बच्ची घर के बाहर खेल नहीं थी और दिये रखने के लिए खेतों में गई मगर उसकी दो बहने खेतों से व की बली दी गई है पुलिस इस पूरे मामले की जाच में जुटी है वहीं जर्मनी में दूसरी बार कुरोना महमारी की लहर बढ़ती ही जा रही है और सरकार ने इस से निपटने के लिए चार हपतों का आंसिक लोगडाउन लगा दिया है इस लोगडाउन के खिलाफ जंता स पानी की बोतल और पत्थर फेक है जनता का कहना है कि लोगडाउन नहीं लगाना चाहिए इससे उन पर असर पड़ता है जीवन तबाह हो रहा है विरोध करने में सबसे आगे बेरोजगार यूवक और दुकानदार ब्यापारी शामिल है फिलिपिन्स में बामको नामक तू सवीरे ही बया कर रही है तूफान से अब तक 66 लोगों की मौत हो गई है तो सेक्ड़ों लोग घायर है हजारों की संख्या में लोग लापता बताये जा रहे हैं बुद्धवार से गुरुवार तक इस तूफान ने इस कदर कहर बर पाया है कि तवाही का मंजर देखकर कि तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टाइमिस